नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हो? उम्मीद है आप सभी अच्छे और अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे हैं। आज मैं आपको करा रही हूँ आपकी वर्कशीट नंबर सेवन। ये आपकी <clears throat> क्लास वन की रीडिंग अभियान यानी कि हिंदी से जुड़ी हुई वर्कशीट है। आज आपका सेकेंड वीक है, दूसरा सप्ताह, और आज की थीम है फलों के साथ खेल। तो वर्कशीट शुरू करने से पहले आप अपनी क्लास लिखेंगे, आपका section A B C D date डालेंगे चौबीस जनवरी दो हज़ार बाईस, आपका नाम और आपके टीचर का नाम लिखेंगे और उसके बाद ये वर्कशीट शुरू करेंगे। चलिए हम भी आपकी वर्कशीट को शुरू करते हैं। बच्चों, आपने विभिन्न तरह के फल खाए होंगे, तो चलिए आज कुछ चित्रों के माध्यम से फलों की एक कहानी पढ़ते हैं। चित्रकथा को ध्यान से पढ़िए और कहानी में आए फलों के नाम अपनी कॉपी में लिखिए। इसमें जो भी फल आए हैं उनको आपको अपनी कॉपी में लिखना है। आओ फलों के साथ खेलें। मदद, कोई मेरी मदद करो। कहाँ हो तुम सेब? कोई चिल्ला रहा है कि मेरी मदद करो, तो केला उससे कहता है कहाँ हो तुम सेब, यानी कि सेब जो था वो मदद के लिए पुकार रहा है। मैं अपने मित्र संतरे के साथ खेलते खेलते फलों की टोकरी में गिर गया था। तो सेब कहाँ चला गया था? फलों की टोकरी में गिर गया था। संतरा कहाँ है? क्या वह मेरी तरह पीला व लंबा है? तो केला कहता है कि संतरा कहाँ है, क्या वो मेरी तरह ही पीला और लंबा है? तो नहीं नहीं, मैं तो गोल और नारंग संतरी रंग का हूँ। तो जो संतरा होता है वो अपने बारे में बताता है नहीं नहीं, मैं तो गोल हूँ और संतरी रंग का हूँ, पीला और लंबा नहीं हूँ। तो हमने तीन फलों के बारे में पढ़ा। पहला है केला। तो केला किस रंग का होता है? केला होता है पीले रंग का। मैं आपको लिख के दिखा देती हूँ इसके नाम। यह है केला जो कि है पीले रंग का, यह है सेब जो कि है लाल रंग का, और यह है संतरा जो कि है संतरी रंग का। ठीक है, प्रकृति ने हम सबको रंग, आकार और स्वाद में भिन्न भिन्न बनाया है। तो केला जो होता है वो मीठा होता है, सेब भी मीठा होता है, लेकिन संतरा जो होता है वो मीठा और खट्टा दोनों होता है, यानी कि संतरे का स्वाद हम खट्टा मानते हैं। तो अगला प्रश्न है आपको, आपके लिए बच्चों, अपने आप अपने प्रिय फल के बारे में अपने अभिभावकों को बताइए। आपको जो भी फल अच्छा लगता है आप उसके बारे में अपने पेरेंट्स को बताएंगे। तो जैसे मुझे सबसे अच्छा लगता है संतरा, तो मैं अपने पेरेंट्स को संतरे के बारे में बता सकती हूँ। आपको जो भी फल अच्छा लगता है आप वो बताएंगे। अगला प्रश्न है, दो ऐसे फलों के नाम अपनी कॉपी में लिखिए जिनका स्वाद खट्टा है। तो जो जिनका स्वाद खट्टा है वो पहला तो संतरा ही है, दूसरा आप नींबू लिख सकते हैं या फिर आप मौसम्बी लिख सकते हैं। ठीक है, मौसम्बी। ठीक है, तो ये आप अपने लिख सकते हैं। बाकी इसे रीड करें और इसे अच्छे से पढ़ें। उम्मीद है आपके लिए वर्कशीट यूज़फुल रही होगी। अगर यूज़फुल रही तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।